Hello everyone, welcome back to GK Codelabs. अब Apache spark data engineering के वर्ल्ड में बहुत ही इंपॉर्टेंट फ्रेमवर्क है। तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूँ कि 2024 में स्पार्क, Apache spark सीखने का सही Roadmap क्या होना चाहिए। बहुत शॉर्ट में, what is Apache Spark, अगर ये भी डाउट है तो प्लीज़ इस चीज़ को क्लियर कर लो ये video में आगे जाने से पहले। Roadmap मैं सिर्फ बताने वाला हूँ, अगर अभी भी कंफ्यूजन है कि Apache Spark है क्या एक्चुअली, तो ये चीज़ पहले क्लियर कर लेना। साथ साथ ये भी क्लियर कर लेना कि Apache Spark हम क्यों यूज़ करते हैं, और जो हमारे पास ऑलरेडी एसक्यूएल और नॉर्मल स्टोरेज सिस्टम्स हैं तो हमें ये फिर ये स्पार्क की डिस्ट्रीब्यूटेड सिस्टम की डिस्ट्रीब्यूटेड स्टोरेजेस की क्या ज़रूरत होती है। तो इतना बेसिक सी चीज़ें क्लियर कर लेना। उसके बाद हाँ, अगर आपको लगता है स्पार्क आपको सीखना है तो ये रहा आपका Roadmap. तो सबसे पहले इंपॉर्टेंट है सीख लेना इसका आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर में सारी चीज़ें आती हैं, R D D, DAG, driver, cluster manager, cluster type, worker, executor, task, jobs, partitions, deployment modes. तो ये सारे जो मैंने अभी टर्म्स बोले बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब आपके फिंगर टिप्स पे होने चाहिए ये सारा कुछ आर्किटेक्चर बेसिकली, और ये सारे टर्म्स बहुत इंपॉर्टेंट है। पहली चीज़ ये पढ़ लेना। दूसरी चीज़ है वर्जन्स। वन डॉट एक्स से अभी एक्स मतलब वन के अंदर के माइनर वर्जन्स, तो वन डॉट एक्स से अभी फिलहाल थ्री डॉट एक्स, अभी तो थ्री पॉइंट फाइव चल रहा है, क्योंकि ये बहुत वास्ट फ्रेमवर्क है और बहुत ही डीपली डिपेंडेंट होता है किस प्रोग्रामिंग लैंग्वेज में इनको लिखा जाना है, स्काला में, पाइथन या जावा में। तो अकॉर्डिंगली बहुत ही फ्रीक्वेंटली इनके वर्जन्स अपडेट होते हैं। तो बहुत इंपॉर्टेंट है कि आप वर्जन्स का सिग्निफिकेंस समझिए कि स्पार्क का कौन सा वर्जन, किस वर्जन में क्या फीचर्स आए थे, कौन कौन से मेजर वर्जन्स हैं, और एटलीस्ट जो अब आप इंटरव्यूज़ में जाओ तो प्रोजेक्ट वाइज आपको वर्जन क्लियर होना चाहिए, कौन सा स्पार्क का वर्जन यूज़ कर रहे थे और कौन सा उसका डिपेंडेंट पाइथन या स्काला का वर्जन यूज़ कर रहे थे। तो इन सब चीज़ को देखते हुए वर्जन्स की सिग्निफिकेंस और इंपॉर्टेंस स्पार्क के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, तो एक आइडिया ले लेना। अब थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव में इतना काफ़ी है। अब आता है मेन चीज़ जो है प्रैक्टिस। तो इसके लिए मैं आपको सजेस्ट करूंगा, इतनी थ्योरी पढ़ने के बाद प्लीज़ एक लोकल डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेटअप कर लो जिसमें आपका आईडीई हो, तो बेसिक सारी चीज़ें जैसे जावा अपने सारे एनवायरनमेंट वेरिएबल्स और रिस्पेक्टिव प्रोग्रामिंग लैंग्वेज, अगर आप पाइथन में जा रहे हो तो पाइथन और स्काला में जा रहे हो तो स्काला के एस डी केज और पूरा डेवलपमेंट एनवायरनमेंट सेटअप कर लेना। क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट इसलिए है, इतना बड़ा डॉक्यूमेंटेशन है, इसके बाद अगर आप प्रोग्रामिंग के अंदर और कैसे कैसे क्या क्या फंक्शंस होते हैं इस उसके अंदर जाओगे ना तो इतना बड़ा डॉक्यूमेंटेशन देख करके there are chances कि आप बीच में ही छोड़ दो कि ये तो बहुत ज़्यादा है। पर स्टेप बाय स्टेप बेसिक से लेकर के अगर आप हैंड्स ऑन करते हुए चलोगे तो पता चलेगा चीज़ें उतनी मुश्किल नहीं है और आप उसके फाउंडेशन को समझ पाओगे। अब देखते हैं आगे कैसे प्रिपरेशन करनी है। फर्स्ट ऑफ ऑल स्टार्ट करना है डेटा फ्रेम एपीआई, और यही क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये आपका एक बेस फाउंडेशन बनाएगी मेनली डेटा को प्रोसेस करने के लिए, जिसके लिए हम स्पार्क यूज़ करते हैं, उसको आप एक्चुअली विजुअलाइज कर पाओगे हम कर क्या रहे हैं, वो रोज कॉलम्स वो व्यू आपके लिए क्लियर हो जाएगा। एंड उसके बाद उसके ऊपर आप सारे फंक्शंस जैसे धीरे धीरे ट्राई करते हो वो सब एज अ न्यू लर्नर आपको समझ में आने लगेगा ईजी वे में। आप लोग कहीं ना कहीं देखोगे कि हमें आरडीडी से स्टार्ट करना चाहिए, पर बात यहाँ पे क्या पहले सीखना है उसकी नहीं हो रही है। जो सीखना है वो मैंने आर्किटेक्चर में ऑलरेडी आरडीडी आपको बता दिया कि वो आप कॉन्सेप्ट क्लियर कर लेना, पर क्या हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करना है उसकी बात हो रही है। वहाँ पे डेटा फ्रेम सबसे पहले आता है। आरडीडी पहले यूज़ होती थी और अभी भी डेटा फ्रेम का जो बेस, जो प्रोसेस करने का तरीका है वो आरडीडी से डिराइव ज़रूर होगा, पर अभी आपको हैंड्स ऑन प्रैक्टिस करने के लिए आरडीडी के वही मैपिंग, लूपिंग, उसमें घुसने की ज़रूरत नहीं है। आप सीधे डेटा फ्रेम पे आइए, ताकि जब वो चीज़ क्लियर हो और उसके बाद आपका जो आर्किटेक्चर है आरडीडी का, उससे आप बहुत जल्दी रिलेट कर पाओगे। बट अभी बिल्कुल आरडीडी के अंदर घुसना, मैप, फ्लैट मैप, ये सब नहीं ज़रूरत है, आप कंफ्यूज ही होगे। सही राउट है पहले हैंड्स ऑन अगर करें तो डेटा फ्रेम एपीआई पे करें। अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से बोल रहा हूँ, क्योंकि बहुत बार ऐसा होता है डेटा फ्रेम को एक नेक्स्ट लेवल लोग समझ लेते हैं कि अभी तो आरडीडी क्लियर नहीं हो रहा, डेटा फ्रेम पे कैसे जाएंगे अगर नया सीख रहे हो तो। एक्चुअली जब आप प्रोजेक्ट में जाते हो, बहुत रेयर केसेस हैं, बहुत बाइनरी फाइल कुछ अगर प्रोसेस करनी है ऐसी, तो आरडीडी आप यूज़ करोगे, नहीं तो डेटा फ्रेम या डेटा सेट ही यूज़ करोगे। और देखो मैं बहुत शॉर्ट में सिर्फ Roadmap बता रहा हूँ Apache spark सीखने का, ताकि आपके पास स्टार्ट करने से पहले एक क्लियर विजन हो, आप भट भटको ना कि मैं ये सीख लूँ, कहीं पर ये बता रहे हैं, कहीं पर वो बता रहे हैं। Roadmap जो मैं बता रहा हूँ वो फॉलो करो। बाकी आपको सीखना कहाँ से है, किसी ब्लॉग से, किसी व्लॉग से, हमारे वीडियो से, किसी और के वीडियो से, यूडेमी से, कोर्स से, जो आपका मन करे वहाँ से सीखो। बट मैं ये चाहता हूँ कि विजन क्लियर रहे कि अगर सीखना है तो इस पाथ पे जाना है, क्योंकि लोग स्टार्ट कर देते हैं पर अगर एक गाइडेड पाथ नहीं होता तो बीच बीच में दिक्कत आ जाती है, फिर बहुत सारा मोटिवेशन लेकर के दोबारा से स्टार्ट करना पड़ता है और बहुत रिसर्च करके स्टार्ट करना पड़ता है। ये शॉर्ट सी वीडियो आपको पाथ क्लियर करा देगी एटलीस्ट। चलो थोड़ा डीप डाइव करते हैं डेटा फ्रेम एपीआईज में आपको क्या सीखना है। अब सिंपल सी बात है, डेटा आएगा, प्रोसेस होगा, आगे कहीं कंज्यूम होगा। तो very important data frame readers, data frame writers, ये सबसे पहले कहाँ से आएगा, कैसे लिखा जाएगा, कॉन्सेप्ट क्या है, वो चीज़ तो एकदम क्लियर कर लेना। अब इसमें क्या क्लियर करना है, ऑब्वियसली कैसे रीड होगा, क्या क्या फॉर्मेट सपोर्ट करता है, कैसे कैसे कंप्रेशन सपोर्ट करता है, इनके साथ और क्या क्या चीज़ें ज़रूरी होती हैं डिफरेंट फॉर्मेट्स ऑफ डेटा को सपोर्ट करने के लिए। तो मतलब ओवरऑल रीडर्स और राइटर्स का कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर कर लेना। अब आती है बीच में प्रोसेसिंग वाली चीज़। तो प्रोसेसिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है सारे मेजर फंक्शंस और बेस फंक्शंस आप एकदम प्रैक्टिस करके अच्छे से हैंड्स ऑन कर लो। लाइक कॉलम्स को सेलेक्ट करना, रीनेम करना, कॉलम्स को ड्रॉप करना, सॉर्ट करना, एग्रीगेट करना, बीच में मिसिंग डेटा है तो उसको पॉपुलेट करना, जॉइन करना, पार्टीशन करना, बकेट करना, ये सारे जितने भी इन सब चीज़ों के सारे फंक्शंस हैं सब अच्छे से याद कर लेना। अगर मिस कर गए हो तो एक बार थोड़ा सा रिवाइंड करके दोबारा से सारी फंक्शंस मेन मेन सुन लेना। और सबसे इंपॉर्टेंट एट लास्ट कुछ नए जो कुछ फंक्शंस ऑलरेडी हैं वो आप बाद में भी एक्सप्लोर कर सकते हो। कुछ अगर बहुत रिमोटली ऐसे फंक्शन है जो आपको, आपका सिनेरियो ऐसा है कि आप आपको यूज़ करना है तो बाद में भी डॉक्यूमेंटेशन देख सकते हो। पर कोई भी फंक्शन को इंप्लीमेंट करना very important, UDF, user defined functions, इसका कॉन्सेप्ट एकदम क्लियर कर लेना और इसको कैसे इंप्लीमेंट करते हैं ये भी सीख लेना। अब बेसिक प्रैक्टिस हो गई, अब आते हैं थोड़ा सा एडवांस्ड एक कॉन्सेप्ट जिसमें आपको महारत हासिल करनी है स्पार्क के केस में, वो है ऑप्टिमाइजेशन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, क्योंकि इसका थियोरेटिकल और प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बहुत शॉर्टली समझे तो आपको पता चलेगा कि स्पार्क ऑब्वियसली बिग डेटा को प्रोसेस करने के काम आता है, बट कितना बड़ा डेटा है, किस फॉर्मेट में है, कौन कौन से सोर्सेज से आ रहा है, कितना डेटा पैरेलली प्रोसेस हो सकता है, कितना पैरेलली प्रोसेस नहीं हो सकता, सीक्वेंशियली ही करना पड़ेगा। और प्रोसेस एक्चुअली करना क्या है, सिंपल सा एडिशन या लुकअप है या कोई बहुत बड़ा जॉइन या बहुत बड़े बड़े पार्टीशन को शफल करना है। तो ये सारी चीज़ें बहुत मैटर करती हैं, छोटी छोटी चीज़ मैटर करती है फाइनल डेटा की प्रोसेसिंग होने में। तो एक परफेक्ट स्पार्क इंजीनियर बनने के लिए या डेटा इंजीनियर बनने के लिए आपको इन सारी चीज़ों का एक परफेक्ट बैलेंस बना करके रखना होता है, ताकि आपका प्रोसेस फेल ना हो और बहुत ही अच्छे से जिस मशीन पे हो रहा है उसका सीपीयू और उसकी रैम और उसके सारे रिसोर्सेज को यूज़ करते हुए और आपका जितना जल्दी से जल्दी हो सकता है डेटा प्रोसेस करके आपको दे। और इन सब चीज़ के लिए स्पार्क के अंदर बिकॉज इतने सारे पैरामीटर्स हैं तो उतनी ही सारी कॉन्फ़िगरेशन है और उन सब चीज़ों को समझना बहुत इंपॉर्टेंट है। कहीं आप कोई कॉन्फ़िगरेशन गलत ना सेट कर दो, कभी पता चला कि आपका सीपीयू और रैम ऐसे ही फालतू में पड़ा हुआ, यूज़ ही नहीं हो रहा, डेटा ज़बरदस्ती टाइम लगा रहा है प्रोसेस होने में। तो वही चीज़ है परफेक्ट बैलेंस, वो जिस दिन आप समझ जाओगे आप ऑप्टिमाइजेशन के परफेक्शनिस्ट हो जाओगे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है ध्यान रखना। सो अगेन जैसे मैंने बोला मैं Roadmap बता रहा हूँ सिर्फ, और भी बहुत सारी ऐसी इंपॉर्टेंट चीज़ें होंगी जब आप ये सारी चीज़ें सीखोगे तो आ जाएंगी। जैसे बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें कैशिंग, परसिस्टिंग, स्टोरिंग, ये सारी चीज़ें ऑप्टिमाइजेशन में भी कवर हो जाएंगी। तो पाथ यही चूज़ करना और धीरे धीरे ये सारी चीज़ें आपको क्लियर होती जाएंगी। और ये सारी चीज़ मैं आपको सजेस्ट करूंगा आप एटलीस्ट स्पार्क जो लेटेस्ट वर्जन चल रहा है, जिस भी टाइम आप ये वीडियो देख रहे हो, उससे एटलीस्ट दो माइनर वर्जन पीछे वाले वर्जन पे ही प्रैक्टिस करना अगर हैंड्स ऑन कर रहे हो, क्योंकि reason is latest version although stable होते हैं तभी रिलीज होते हैं, लेकिन अगर आप किसी इंटरव्यू में जाते हो तो वहाँ पे देयर आर चांसेस कि वो आपसे पूछें कि आप कौन सा वर्जन यूज़ कर रहे थे। एंड प्रैक्टिकली स्पीकिंग कोई भी project, live production project latest version पे नहीं रन करता है, because they also try to play on a safer side. तो ट्राई करना कि उसके दो दो माइनर वर्जन पहले, जैसे अभी 3.5 चल रहा है at this point of time, तो आप 3.2 या 3.3 पे प्रैक्टिस करना। बस बाकी सब आपकी प्रैक्टिस पे है, जितना प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा आपको धीरे धीरे सिनेरियोज भी समझ में आएंगे। प्रैक्टिस के लिए अगर आपको डेटा सेट्स या डेटा की ज़रूरत है तो आप कैगल बहुत ही अच्छा रिसोर्स है, वहाँ पे आपको अलग अलग तरह के, अलग अलग फॉर्मेट के, अलग अलग साइजेस के डेटा सेट मिल जाएंगे। आप डाउनलोड करो और अपना प्रैक्टिस शुरू कर सकते हो। तो आई होप इस वीडियो से आपको एक Roadmap मिल गया होगा कि आज 2024 में आपको कैसे Apache spark अगर सीखना है तो किस पाथ पे चलना है। Thank you guys, please GK Codelabs को सब्सक्राइब करना ऐसी ही मोर इंसाइटफुल वीडियोस के लिए। Thank you, see you later.